फाइनली दोस्तों, ओला, टी वी एस और सिंपल वन जैसी ज्यादा range देने वाले electric scooter को टक्कर देने के लिए अब एक नई कंपनी ने एंट्री मार ली है जिनका नाम है river, और इन्होंने आज अपना पहला electric scooter launch कर दिया है जिसका नाम है indie. ये electric scooter one lakh twenty five thousand rupees की एक्स शोरूम price में launch किया गया है, जो कि bengluru की price है। इसके अलावा अदर स्टेट की price अभी रिवील नहीं हुई है। और इस scooter में हमें क्या कुछ फीचर देखने को मिलते हैं, कितनी range है और इसके अलावा ये scooter हमें कब तक डिलीवर करवाया जाएगा, सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूँ। इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर से देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर से दबाएं। दोस्तों, River company Bengaluru based electric scooter बनाने वाली कंपनी है जिनके को founder Arvind Mani and Vipin George है। इन्होंने आज अपना पहला electric scooter indie India में launch कर दिया है। इस scooter में हमें काफी कुछ नया देखने को मिलता है जो कि आपको किसी और electric scooter में देखने को नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले तो इस scooter के डिजाइन की बात कर लेते हैं, जो कि इसका सबसे मेन हाईलाइट फीचर है। ये scooter देखने में काफी ज्यादा मुझे बल्कि लग रहा है, तो यहाँ पर ये देखने में मुझे थोड़ा सा स्टडी भी लग रहा है। फ्रंट में dual L E D light setup मिलते हैं, इसके फ्रंट में डुअल टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाएंगे, जबकि रियर में हाइड्रोलिक सस्पेंशन दिए गए हैं। और इस scooter में चौदह इंच के अलॉय व्हील मिल जाएंगे, जिसमें कि फ्रंट एंड रियर दोनों साइड में आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे। वहीं इस scooter में एक सौ पैंसठ एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगा, जो कि हमें ओला में भी देखने को मिलता है। इसके अलावा इस scooter में बीस इंच का फ्लैट फ्लोर बोर्ड दिया गया है, जो कि काफी ज्यादा यूजफुल होता है कोई भी सामान वगैरह रखने के लिए। और इसी फ्लैट फ्लोर बोर्ड को नीचे इसकी बैटरी को फिक्स किया गया है, जबकि इसमें हमें मिड माउंट मोटर मिलती है जो कि इसके रियर टायर को बेल्ट से कनेक्ट करती है। इसके अलावा कंपनी ने इस scooter में सबसे बड़ी सीट दी है और इस सीट के नीचे जो मैसिव स्पेस आपको मिलता है वो है तैंतालीस लीटर का, जो कि अभी तक का सबसे बड़ा बूट स्पेस हो जाता है। यानी कि ओला scooter में सबसे बड़ा बूट स्पेस हमें देखने को अभी तक मिलता था, तो यहाँ पर ओला scooter से भी ज्यादा बड़ा बूट स्पेस हमें देखने को मिल रहा है। वहीं इसके फ्रंट में हमें बारह लीटर का ग्लोव बॉक्स भी मिल जाता है, जिसमें कि यू एस बी पॉइंट वगैरह सब कुछ आपको देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पर पचपन लीटर का बूट स्पेस इस scooter में बन जाता है। साथ में आप इसके फ्लैट फ्लोर बोर्ड को भी यूज कर सकते हैं, जिससे कि इसमें काफी ज्यादा स्पेस हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा इस scooter में side safety guard, mobile holder, dual U S B port, front foot pads मिल जाते हैं। और इस scooter में आप अलग से चालीस लीटर का पैनियर बॉक्स, पच्चीस लीटर का top box, floor gauge, windshield भी लगवा सकते हैं, जो कि एक एसेसरीज का पार्ट है। यानी कि ये सब आप लगवाएंगे तो अलग से आपकी कॉस्ट इंक्रीज हो जाएगी। तो ओवरऑल देखा जाए तो कंपनी ने इस scooter का जो डिजाइन बनाया है वो बी टू बी और बी टू सी दोनों कस्टमर को देखते हुए बनाया है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग काफी अच्छी बात है। यानी कि इस scooter को अगर आप कमर्शियल में यूज करना चाहते हैं, delivery वगैरह करना चाहते हैं, तो इस scooter से आप इजीली कर सकते हैं। नाउ बात कर लेते हैं कि इस scooter में हमें क्या कुछ range मिलती है। तो इस scooter में हमें फोर किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है, जो कि इसके फ्लैट फ्लोर बोर्ड के नीचे फिट की गई है। और कंपनी क्लेम करती है कि इस बैटरी की वजह से ये scooter एक सौ बीस किलोमीटर की इजीली range निकाल कर दे देगा, जो कि एक ट्रू range है। यानी कि I D C range की बात करें तो वो हमें एक सौ पचास एक सौ साठ किलोमीटर की देखने को मिलेगी।
बट यहाँ पर कंपनी ने ट्रू range यहाँ पर बताई है एक सौ बीस किलोमीटर की, जो कि काफी अच्छी range है। साथ ही ये range हमें इको मोड में देखने को मिलेगी। इसके अलावा राइड एंड रश दो मोड और देखने को इसमें मिलेंगे। वहीं इतनी बड़ी बैटरी को चार्ज करने के लिए भी कम से कम आपको zero to eighty percent five hour का टाइम लगने वाला है, यानी कि हंड्रेड परसेंट अगर आप इस बैटरी को चार्ज करते हैं तो सिक्स से सेवन आवर्स का टाइम मिनिमम आपको लगेगा। नेक्स्ट इस scooter में हमें सिक्स पॉइंट सेवन किलोवाट की पीक पावर वाली मोटर देखने को मिलती है, जो कि मिड माउंट मोटर है, जिससे कि इस scooter में छब्बीस न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है, जिसकी वजह से ये scooter three point nine second में जीरो टू फोर्टी की स्पीड कैच कर लेगा। वहीं इस scooter की जो टॉप स्पीड है वो नब्बे किलोमीटर पर आवर की हमें देखने को मिलती है, जो कि सिटी और हाईवे के अकॉर्डिंग काफी अच्छी स्पीड है। नाउ बात कर लेते हैं इस scooter के वारंटी की। तो यहाँ पर ओवरऑल इस scooter पर कितने साल की वारंटी मिलेगी, मेरे मेरे हिसाब से यहाँ पर वन ईयर की वारंटी देखने को मिलेगी। यहाँ हालांकि कंपनी ने यहाँ पर कहीं पर भी मेंशन नहीं किया कि ओवरऑल scooter पर कितनी वारंटी मिलेगी, बट बैटरी और मोटर पर आपको पांच साल की वारंटी देखने को मिलेगी, या फिर आप फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर चला देते हैं। तो ओवरऑल देखने में ये scooter काफी ज्यादा स्टडी लग रहा है। वहीं इसका बूट स्पेस, टायर, सीट सब कुछ काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। और कंपनी इस scooter में एक सौ बीस किलोमीटर की range का वादा भी कर रही है और साथ में कंपनी ने इस scooter को काफी ज्यादा एग्रेसिव price में launch किया है। तो यहाँ पर जो इसकी price launch हुई है उसकी वजह से यहाँ पर काफी तगड़ा कॉम्पिटिशन अब मार्केट में हमें देखने को मिलने वाला है, क्योंकि ओला भी इतनी ही range हमें निकाल कर देता है जिसकी price काफी ज्यादा है। इसके अलावा जो अब T V S iQube S T आने वाली है उसकी price भी हमें काफी ज्यादा देखने को मिलेगी और वो भी एक सौ चालीस के अराउंड range निकाल कर देगी। तो यहाँ पर आप सभी को पता है कि अभी दो बड़े प्लेयर और आने बाकी है, Simple One and T V S iQube S T. इन दोनों में हमें काफी अच्छी range देखने को मिलेगी, जिसके बाद में ये डिसाइड हो जाएगा कि कौन सा electric scooter आपको लेना चाहिए और कौन सा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इन दोनों में ही हमें हंड्रेड किलोमीटर से ज्यादा की range देखने को मिलेगी। वहीं इस scooter को आप इनकी वेबसाइट से ट्वेल्व फिफ्टी रुपीज देकर अभी के लिए बुक कर सकते हैं, जिसकी delivery हमें अगस्त दो हज़ार तेईस में देखने को मिलेगी, यानी कि इसी साल आपको इस scooter की delivery देखने को मिल जाएगी। इन सबके अलावा इस scooter में अभी भी कुछ कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि मुझे थोड़ी सी कंफ्यूज कर रही है, जैसे कि इस scooter में हमें रिवर्स मोड मिलता है नहीं मिलता, वो भी कहीं पर मेंशन नहीं है। इस scooter में स्मार्ट कनेक्टिविटी फीचर कितने मिलते हैं वो सब कहीं पर भी नहीं बताया। और इस scooter में बैटरी केमिस्ट्री कौन सी है, एल एफ पी है, एन एम सी है, मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर एन एम सी बैटरी केमिस्ट्री ही होनी चाहिए। और लास्ट इस scooter में फास्ट चार्जिंग ऑप्शन हमें देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये सब चीजें काफी ज्यादा डिपेंड करता है आज की तारीख में, क्योंकि फास्ट चार्जिंग सभी को चाहिए। बाकी आप लोगों की क्या है राय इस electric scooter के बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.